नमस्कार, Reena's food Corner में आपका स्वागत है। आज हम ओल का अचार बनाएँगे, जिसे सूरन भी कहते हैं या जिमीकंद भी कहते हैं।
ओल एक सुपर फ़ूड है, काफ़ी हेल्दी भी है।
आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हाथों में तेल लगा लेंगे या ग्लव्स लगाएँ या फिर पॉलीथीन लगा लें। ओल को छील कर हम बड़े-बड़े टुकड़े में कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे ग्रेट कर सकते हैं। मैंने एक कप ओल लिया है। पानी का एक ड्रॉप भी नहीं होना चाहिए। हाफ कप अदरक लेंगे, हाफ कप गार्लिक लेंगे। आप हल्दी के पाउडर के बदले फ्रेश हल्दी लें।
वन फोर्थ कप मैंने फ्रेश हल्दी लिया है। स्वादानुसार नमक डाल दें। मैंने डेढ़ टेबल स्पून नमक लिया है। ओल का जब हम अचार बनाते हैं तो उसमें कुछ खट्टा डालते हैं। इसके लिए मैंने आधा कप नींबू का रस लिया है। उसकी जगह पे आप आमचूर पाउडर ले सकते हैं, इमली ले सकते हैं, या फिर आपके पास आम का अचार हो वो भी डाल सकते हैं। आप विनेगर भी डाल सकते हैं। आप स्वादानुसार इसमें हरी मिर्च डाल दें। जितना भाग अदरक होता है उसी के बराबर हमें मिर्च डालना होता है। सभी को आप ग्रेट करके भी बना सकते हैं अचार, लेकिन आप मिक्सी में इसे दरदरा पीस लें।
दरदरा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। स्वादानुसार मिर्च डाल लें। एक चम्मच रोस्टेड अजवाइन मंगरेल डाल दें। कलरफुल करने के लिए आप काश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। अब आप इसे मिला लें। इसमें तीन टेबल स्पून सरसों तेल डाल दें। किसी बॉटल में भरकर आप 10 से 15 दिन के लिए धूप में रखें। अभी आप इसका नमक टेस्ट नहीं कर सकते हैं क्योंकि कच्चा ओल एजिंग करता है। 15 दिन के बाद ओल का अचार बनके तैयार हो गया है। तो यह था ओल का अचार बनाने का आसान तरीका। आप इसे बनाएं और अपना अनुभव Reena's food Corner में कमेंट करें। अगर आपको ये recipe पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe करें और bell icon दबाएं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट recipe के साथ। तब तक के लिए take care and thanks for watching.